उम्र मात्र बारा साल की उम्र में बड़े से बड़े समंदर की गहराईयों में समा जाती है पानी के अंदर उसके पास से कई खतरनाक जानवर गुजा जाती हैं पर उसे जराबीटर नहीं लगता है एक दो नहीं कई घंटों तक समंदर के तल में रहना उसकी आदत बन गई है जिस सुम्र में बच्चे स्विमिंग पूल में जाने से डरते हैं उस सुम्र में इस लड़की ने बड़े से बड़े समंदर की गहराईयों में जाकर बर्ल रेकॉर्ड भना दिया उम्र मात्र बारा साल नाम कैना कारनामा ऐसा जिसे करने से पहले दुनिया के बड़े से बड़े आदमी के पसीन छूड़ जाएं समंदर की तेज लहरे कई किलो मीटर तक पानी के सिवा कुछ भी नहीं और उस पानी में बजूद एक से खतरनाक जानवर और उसी समंदर के बीचो बीच पानी के गहराईयों में छलाग लगाती है बारा साल की लड़की जिसने अपने कारनामे से पूरी दुनिया को हैरत में डाल दिया वो एक दो नहीं बलकि कई घंटों समंदर के पानी के अंदर तहती रहती है बड़े से बड़े जानवर उसके बगल से गुज़ा जाते हैं उसे जरा भी ड़न नहीं लगता और उसने अपने इसी कारनामे से बल रिकॉर्ड बना दिया और बन गई दुनिया की सबसे छोटी स्कूबा डाइवर जिस उम्र में लड़कियां खेल कूद और पढ़ाई में मस्गूर होती हैं और सुम्र में भारत की इस बेटी ने दुनिया का रिकॉर्ड तोड़ दिया बताते बैंगलूर की 12 साल की काइना खरे ने इस समय दुनिया की सबसे कम उम्र की स्कूबा मास्टर डाइवर बन रिकॉर्ड बनाया है। काइना खरे ने अपने सफर को खोद बयान किया जिसमें उन्होंने बता है कि कैसे महस 10 साल की उम्र में उनके सफर की सुर्वात कि देश की बेटियां मौका मिलने पर किसी भी चुनोती का सामना कर सकती हैं क्योंकि 12 साल की उम्र में बच्चे पानी से कोसो दूर रहते हैं लेकिन ये बड़े से बड़े समंदर के अंदर हाबा में चलांग लगा देती है। मैं आधकानिक तोर पर अंडमान और निकोवाब दी समू में मास्टर डैवर बन गई। पानी के नीचे रहना मेरे लिए बहुत सांत और आरायम दायक है। पर बन कर बिस रिकॉर्ड तोड़ दिया। आप नहीं जानते कि पानी के नीचे क्या होने बाला है। और यही सबसे अच्छी बात है। मैं समुद्रे बिग्यान में आगे बढ़ना चाती हूं क्योंकि मुझे समुद्र से बहुत लगाव है। खैल कैना दुनिया की सबसे कम उम्र की स्कूबा डाइविंग बन चुकी है और लोगों से सलाम कर रहे हैं। बुरल बौट